तो हम घर चले वो चला गया तुम ठीक हो हां मैं ठीक हूँ अंदर आजाओ जिम जैसे लोगों की बज़ा से मनें क्लिनिकल काम छोड़ दिया पूरी तरह से बंद कर दिया मैं वो सीजोफ्रेनिक्स है इसे साइको पैथोलोजी कहते हैं हलांकि कहना तो नहीं चाहिए लेकिन परिस्तितियां ही ऐसी है तो कहना पड़ता है मैं मर्द हूँ मदद की भी तो एक हद होती है मैं मर्द हूँ कुछ केसिज में मरीज़ों से बात करना ही काफी नहीं है उन्हें ठीक करने के लिए तो एसी हालत मैं दवाईयों पे ज्यादा ध्यान देना जाते हैं लेकिन पूरी तरह से ठीक होना हमेशा पॉसिबल नहीं होता है तो आप क्या रहे हो कि कुछ लोग के हल्प नहीं की जा सकती तुम सोच भी नहीं सकती हो कि जिम का बच्पन कैसे गुजरा है लेकिन उसे मदद की बहुत जरूरत है जरूरत है उस लड़की ने तुम्हें सेक्स सामने से उफ़र किया ले मैं नहीं जानता है मैं तुम्हें ऐसे अकेले नहीं छोड़ सकता तुम सब कुछ जानते हो मैं जानता हूं मुझे माफ कीजिए मैं आपकी बात समझने पा रही हो कि आप कैसे डिसाइड कर रहे हैं कि यह किस डिफिकल्ट है अब देखते हैं क्या होता है अच्छा ठीक है देखते हैं क्या होता है जिखेंगे अ जिम इस हुआ पूर्पट चैजा नायारीados हाग आद सब अुर्पट पूर्प्ट जायारी चाह सबाह स्या टाल की जागड़ा टोौल विए दोस्त जरा आवास कम करोंगे मुझे डिस्चर्ब हो रहा है क्या तुम इससे आज बाहर निकलोगे दोस्त चलो यार कोई काम की चीज तो करें मैं कुछ दिल सस्प कर रहा हूँ कम से कम 19,876 फॉलोर से अरे यार ये सब चीज तो नॉमल है क्यों? ये कैसी है सेक्सी सी लाइब्रेरियन मतलब अच्छी है यार बस थोड़ा सा ड्रक्स लेने के बाद वो मस्ती में आ जाएगी थोड़ी कोशिस तो करके देखो तुमने देखा क्या? उसने अभी तुम्हें देखा जाके मिलो ना आखेर तुम्हारी प्रॉब्लम क्या है जाके मिलो ना एई! क्या अब तुम चलके जाओगे? किसी भी लड़की से बात करने में तुम इतना घब रहोगे तो तुम्हें कोई लड़की मिलेगी कैसे? कोई बात नहीं, मेरे ख्याल से हर किसी के नसीब में लड़किया नहीं होती हैं, तुम खुद से ही मजेलो बुरा मुत मनो, यार मैं तो बस मजाग कर रहा था बैसे भी ऐसी लड़किया तुम्हारे लिए नहीं है